दोनों कप्तान मैच रिफरी के साथ टॉस के लिए तयार इन परिस्तितियों में टॉस हारना बहुत महेंगा बढ़ सकता है बहुत ही दिल्चस्प मैच होना चाहिए ये अब तो एक रोमान्चक मैच की शुरू और ये आ रहे हैं फिल्डिंग साइड ये आये सलामी बले बास दर तेज गेन बास को लाया जा रहा है इस छोर से इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंत रण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां बॉल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बहुत ही बड़ा सिक्स मानो कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी बहुत ही आकरामक फील्ड लगा रखी है विकेट की तलाश में ये एक बहुत ही अच्छी रन नीती हो सकती है बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए और ये शॉट बस एक रन ही निकाल पाए डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौझूद ओहो हो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शॉट और ये सीधा बाउंडरी के पार ऐसे फॉर्म में खेल रहे है यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहां छे रन ये एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे बदकिसमत रहे हैं वहां बाल सीधा फील्टर के हाथ में जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा बल्ले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेनबास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे